How dare she? पहले दादी को अपने साइड किया और अब दासी को अपने साइड करके तनु के अगेंस्ट कर रही है, ताकि वो दादी को बोले और दादी के सामने तनु की इमेज खराब हो। बहुत चालू चीज है ये। तनु का पत्ता काटने के लिए दासी की कैंची चला रही है। आने दो उसे, आज उसके पर मैं काटूंगा। समझती क्या हो तुम अपने आप को? हाँ?
अब क्या किया मैंने?
अब मैंने क्या किया? अरे तुम्हारे चेहरे पर ये भोलापन सूट नहीं करता, मन तो कर रहा तुम्हें शूट कर दो।
लेकिन किया क्या है मैंने?
किया नहीं, करने जा रही थी। तुम जानबूझ के दासी को तनु के खिलाफ भड़का रही थी ना, ताकि वो जाकर दादी के सामने तनु की बुराई करे और दादी के सामने तनु की इमेज खराब हो, ताकि तुम्हारे रास्ते का कांटा हट जाए। लेकिन मैं तुम्हें तुम्हारे रास्ते का कांटा हटाने नहीं दूंगा, बल्कि तुम्हें ही अपने रास्ते से हटा दूंगा, समझी तुम?
आपको जो करना है कीजिए, लेकिन मैंने दादी से ऐसा कुछ नहीं कहा।
हर चोर यही कहता है कि मैं चोर नहीं हूं। तुम्हारी चोरी पकड़ी गई, अब मैं तुम्हें उसकी सजा देकर रहूंगा।
ये सब आपके मन का वहम है।
अच्छा, अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो तुम ही बता दो ना कि तुम दासी से क्या बात कर रही थी।
मैं कुछ नहीं, आप नहीं समझेंगे।
मैं कुछ समझूं या ना समझूं, इतना तो समझ गए हो that you are jealous. तुम जलती हो तनु से, क्योंकि तुम नहीं चाहती कि वो मेरे साथ रहे।
मैं क्यों जलूंगी उससे? अगर ऐसा होता तो मैं कब का उसे अपने रास्ते से हटा चुकी होती। जब पहले आप दोनों को एक साथ देखा था तो कुछ दिनों के लिए बुरा लगा था, लेकिन अब मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो आपके साथ है या आप उसके पास। मेरी लाइफ में और भी इश्यूज हैं।
अच्छा, Sit down. अब बताओ क्या इश्यूज है तुम्हारी लाइफ में? तुम्हारे चश्मे का नंबर बढ़ गया या तुम्हारे घर का एड्रेस बदल गया? हाँ बताओ ना, और क्या प्रॉब्लम्स है तुम्हारी लाइफ में? इतने बड़े घर में शान से रहती हो, बड़े बड़े गाड़ियों में आती जाती रहती हो, महंगे कपड़े, कीमती जेवर पहनती हो, कुछ काम नहीं करती, सब कुछ अपने आप हो जाता है। वह मायके में भी सब कुछ ठीक है, एक बेटी की शादी हो गई, दूसरी बेटी ने खुद के लिए पति ढूंढ लिया है, और बिजनेस के तौर पर एक marriage hall है, शादियां करो और घर बैठ के पैसे कमाओ। तो प्रॉब्लम क्या है तुम्हारी लाइफ में, बोलो?
वो marriage hall ही तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम बन गया हमारे लिए। कभी हमारे घर के लिए इनकम का सोर्स हुआ करता था, आज वही marriage hall हमारे लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम बन गया। बीएमसी वालों ने उसके खिलाफ नोटिस भेजा, उसे खाली करना है क्योंकि वो उस हॉल को तोड़ने वाले। अगर वो marriage hall टूट गया तो हमारा घर कैसे चलेगा, घर में पैसे कैसे आएंगे? उस हॉल से ही तो पूरा घर चलता।
मैं ये सब आपसे क्यों कह रही हूँ? जो ये प्रॉब्लम समझ ही नहीं सकता उसे ये सब बता के क्या फायदा।
नहीं बताओ ना, मैं सुनूंगा।
वो हॉल मेरे परिवार के लिए सब कुछ है। अगर वो हॉल हमसे छिन गया तो सब कुछ बिखर जाएगा, मेरी माँ टूट जाएगी और हम कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि बीएमसी का केस हमारे अगेंस्ट बहुत स्ट्रांग है। लेकिन लॉयर ने कहा है कि अगर कोई इन्फ्लुएंशियल आदमी, कोई बड़ा आदमी हमारी मदद करे तो शायद कुछ हो सकता है। देखिए, आपकी दुश्मनी मुझसे है ना, आपको मेरे साथ जो करना है कीजिए, लेकिन प्लीज इस बार मेरे परिवार की मदद कर दीजिए। One last time please. आप ये हॉल दिलवा दीजिए मेरे परिवार को, उसके बाद आप जो कहेंगे मैं मानूंगी। आप कहेंगे मैं इस घर के किसी कोने में पड़ी रहूंगी, एक शब्द नहीं कहूंगी मैं। बस ये एक बार मेरे परिवार की मदद कर दीजिए। वो हॉल मेरी माँ की जिंदगी है, वो बिखर जाएंगी उसके बिना। मेरी माँ की जिंदगी, मेरे बहन का फ्यूचर सब आपके हाथ में है। प्लीज मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, आप कहेंगे तो पाँव भी पड़ लूंगी, लेकिन प्लीज प्लीज ये एक बार हमारी मदद कर दीजिए।
ठीक है तो पढ़ो।
Oh, for the first time I'm feeling so excited. तुम्हें इस तरह रोते और गिड़गिड़ाते हुए देखकर मुझे कितना सुकून मिल रहा है, मैं तुम्हें बता भी नहीं सकता। क्या लगा तुम्हें कि मैं बहुत अच्छा इंसान हूँ? तुम्हें इस तरह रोते हुए देखकर मेरा दिल पिघल जाएगा? नो वे। तुम्हारी बहन ने मेरी बहन के साथ जो किया ना, उसके बाद ना तो मैं तुम्हें ना तुम्हारी बहन को माफ कर सकता हूँ।
देखिए प्लीज, अगर आप हमारी मदद नहीं करेंगे तो मेरा परिवार बर्बाद हो जाएगा।
Karma, karma is a beep. You know what I mean. तुम जैसे लड़कियों के साथ ऐसा ही होता है, जो दूसरे के घर बर्बाद करते हैं ना, किस्मत भी उनके साथ ऐसा ही खेल खेलती है। और ये जो तुम्हारे साथ हो रहा है ना, ये सब तुम्हारी वजह से ही हो रहा है। हाँ, तुम रो क्यों रही हो? हाँ, ये आंसू बचा कर रखना। कल जब तुम्हारा हॉल टूटेगा तब क्या वाटर टैंकर से पानी निकालोगी? नहीं ना, यही आंसू काम आएंगे। ओह my God, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं एक खुशखबरी जाकर आलिया को कैसे सुनाऊं। ये खबर सुनने पर अरसे के बाद उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट आएगी। और तुम ऐसे पुतले की तरह क्यों खड़ी हो? तुम यहाँ पर बैठो, मैं आलिया को खुशखबरी देके आता हूँ, तब तक तुम रोती रहना। Hey listen, best of luck.
Rachna, let me help you.
तुम फिर?
अच्छा एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, रोड क्रॉस करते हैं, be careful. Rachna, at least एक मिनट, एक सेकंड, एक सेकंड, रिलैक्स।
अब रोड क्रॉस हो गई ना, अब जाने दो मुझे।
रचना, एक चांस दो अपनी बात एक्सप्लेन करने का मुझे। और वो लड़की, वो डांस, वो सब मॉम।
उसकी कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं खुद ही नहीं चाहती कि तुम मुझसे बात करो। आकाश, तुम किसी भी लड़की के साथ घूमो रहो, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तुम्हारी अपनी लाइफ है, तुम्हें पूरा हक बनता है इसे अपनी तरह से जीने का, लेकिन कोई हक नहीं बनता है मेरी लाइफ में इंटरफेयर करने का।
रचना, तुम्हें फर्क पड़ता हो या ना पड़ता हो, मुझे फर्क पड़ता है। मुझे फर्क पड़ता है तुम्हारे इस बिहेवियर से। I can't see you hating me all the time. मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलाऊं कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूं?
तुम किसी से प्यार नहीं करते।
तुम्हें कैसे बताऊं, कैसे यकीन? Okay okay, you tell me. तुम मुझे बताओ कि मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलाऊं कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूं। तुम जो बोलोगी वो मैं करूंगा रचना, I swear.
जो बोलूंगी वो करोगे?
तुम बोलो एक बार बस, मैं करूंगा।
ठीक है, हाथ छोड़ो मेरा। अगर मुझसे प्यार करते हो तो बस इतना करो कि अब कभी मुझसे बात मत करना।
Oops, I did it again. Hello, हाँ, आज के मेरे सारे मीटिंग्स और अपॉइंटमेंट्स कैंसिल कर देना। अगर कोई शोज है तो उसे भी कैंसिल कर देना, क्योंकि आज मैं चेंबूर एक शो देखने जा रहा हूँ। हाँ, एक हिस्टोरिकल marriage hall है, Kumkum Bhagya marriage hall, वो आज गिरने वाला है। It's going down baby. Okay, thanks, bye. मैंने तुम्हें आंसू बचाने के लिए कहा था, लेकिन लगता है तुम अपनी आवाज भी बचा रही हो। ओह, अब समझ गया। हमारा नेता कैसा हो, लंगड़ी चश्मिश जैसा हो, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी, है ना? इसलिए बचा के रखी हूँ। Oh my God, it's a miracle. बिना बटन दबाए तुम परमानेंटली चुप हो गई।
डैम, अगर मुझे पहले पता होता ना कि ऐसा करने से तुम परमानेंटली चुप हो जाओगी तो नोटिस मैं ही भिजवाता।
किसी की खामोशी को उसकी हार नहीं समझनी चाहिए। अभी भी कुछ घंटे बचे हैं।
तो ये खामोशी किसी आने वाले तूफान से पहले की खामोशी है। You know what कहते हैं ना, जल जल गई पर बल नहीं गया। हाँ? रसी।
आपके बल का पता नहीं, लेकिन मेरी हिम्मत कहीं नहीं जाएगी। जब तक जिंदा रहूंगी अपने परिवार के लिए और उनकी खुशियों के लिए लड़ती रहूंगी।
जब तक जिंदा रहूंगी का क्या मतलब है? खुद को देखा है तुमने? आधी मर चुकी है, एक फूक मारूंगा ना चेंबूर पहुंच जाओगी तुम। वैसे लड़ोगी कैसे तुम? हाँ? लंगड़ाते हुए लड़ोगी या फिर लंगड़ाते हुए नारे लगाओगी? ओ, अब समझ में आया, लंगड़ा कर लड़ोगी तो सिंपैथी मिलेगी ना तुम्हें। Good idea. वैसे नारे कैसे लगाओगी? हाँ? नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। 1 2 3 4 चश्मे चाहिए अब की बार है। खुद की हालत देखी है तुमने, लड़ने जाओगी? हाँ?
अपने घर के हालात के आगे अपनी हालत नहीं देखी जाती। जो मेरे दिल के करीब है, मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, उनके लिए हमेशा लड़ती रहूंगी। मर जाऊंगी लेकिन हार नहीं मानूंगी।
That's the spirit. दुपट्टे से सर पे कफन भी बांध लो। एक काम करो, आज के लिए तुम दोनों छुट्टी ले लो और सुरेश जरा रमेश की बॉडी बनाओ यार। You know what, आज का जो दिन है ना, मेरी जिंदगी का सबसे खुशी वाला दिन है। दशहरे के अगले दिन ही दादी और दासी ने 2 दिनों के लिए शिरडी जाने का प्लान बनाया। इसका मतलब अब मैं तुम्हारी हार का पूरी तरीके से मजा ले पाऊंगा। Oh my God, suddenly all good things are happening in my life. अब इसे मेरा गुड लक कहूं या तुम्हारा बैड लक, लक तो किसी का है ही। हाँ, चल छुट्टी।
जय शिरडी बाबा की जय, साईं बाबा की जय। चलती हूँ मैं।
दादी आप शिरडी जा रही है ना, तो अच्छे से दर्शन करना और एंजॉय करना शिरडी में। मैं एंजॉय करूंगा चेंबूर में।
क्या?
मेरा मतलब है कि आप शिरडी जा रही है तो बार बार मौका थोड़ी ना मिलता है शिरडी जाने का। मन करे तो 2-4 दिन एक्स्ट्रा रुक कर आना। क्यों?
ठीक है, तुम दोनों भी ना अच्छे से रहना और तू बहू का अच्छे से ख्याल रखना।
अरे दादी don't worry, मैं इसका इतनी अच्छी तरीके से ख्याल रखूंगा कि आपको याद तक नहीं करेगी, इतनी भी तकलीफ नहीं होगी इसे। वैसे भी हस्बैंड का फर्ज होता है ना अपनी वाइफ का अच्छी तरीके से ख्याल रखना। क्यों?
समझदार हो गया, बहुत समझदार हो गया। अब तुम दोनों अच्छे से रहना।
ऐसे ही रहना है।
ऐसे ही नहीं है दादी,
आप एंजॉय करना। और हाँ, रास्ते में सुवर्णी दादी को मत भूलना, वो गरीबों को खाना दे रही है, उसे लेकर जाना वरना।
हाँ हाँ याद है, याद है मेरे को।
बाय दादी, सुवर्णी दादी।
हाँ याद है।
हाँ हाँ।
हो साथ हम तुम चल रहे हैं, क्यों ये जानू ना।
तेरा मेरा रिश्ता क्या है अब भी समझो ना, राज़ी तुम भी न खोलो मैं भी बोलूं ना।
हो ना बाकी करो ये खामोशियाँ, क्यों है दूरियां बताए कोई।
और बाकी करा ये खामोशियाँ, क्यों है दूरियां बताए कोई।
वो भी साल लगाना तूने डेकोरेशन पे, जा ना फटाफट जाके डेकोरेशन कर। अच्छा सुन, वो नया वाला जो हमारा गेट है ना, उस पे अच्छे से झालरें लगाना, कील ठीक से लगाना, एक भी ढीली पड़ गई तो फिर देख लेना। जा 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 जल्दी जा। और तूने अभी तक सफाइयां नहीं खत्म करी है? मैंने तुझे कहा था ना तू जल्दी शुरू कर देना। अच्छा सुन, एक काम करियो, तू ना हलवाई के पास चली जा, उसको 2-3 चीजें चाहिए और एक्स्ट्रा, उसे वो लिस्ट दे दे, वरना बारात आ जाएगी, उसका खाना तैयार नहीं होना, फिर हमें पड़ेगी मुसीबत। और तुझे तो मैंने कहा था ना वहां जाने को।
पर बड़ी माँ आपने ही तो कहा था फूल उधर रखने को।
है, मैंने कहा था? ओहो जा, ये फूल वहां रख के ना फिर तू फटाफट बाजार चल जा, आके मुझे बताना फिर तू क्या लाई। मैं यहाँ क्यों आई थी?
ओफो सरला, तू एक मिनट दम तो ले ले।
नहीं बीजी, दम लेने का तो बिल्कुल समय ही नहीं है ना, अगर मैंने वहां खड़े नहीं होना ना तो किसी ने काम नहीं करना, आपको तो पता ही है। और वैसे भी बीजी, मैं चाहती हूँ ये शादी ना हमारे कुमकुम हॉल की बेस्ट शादी होनी चाहिए। क्या पता बीजी, ये शादी हमारे कुमकुम भाग्य हॉल की आखिरी शादी हो। अब ओ मैं हॉल होके आती हूँ बीजी, मैं अभी आती हूँ। हाँ।
Scrappy-Doo, Scooby-Doo, yabba dabba doo, anything will do.
मैं घर जा रही
Scrappy-Doo, Scooby-Dooby-Doo, anything will do.
हूँ। मैं घर जा रही हूँ।
क्या?
मैं घर जा रही हूँ।
What?
मैंने कहा मैं अपने घर जा रही हूँ।
चिल्ला क्यों रही हो?
चाहती क्या हो, मैं तुम्हें बाहर सी ऑफ करने आ जाऊं? हाँ? वैसे I change my mind, मैं तुम्हारे साथ नहीं आऊंगा। मेरा मतलब है मैं तुम्हारे सपनों के महल को टूटते हुए नहीं देख सकता।
जा तुम्हारा मुझसे शादी करने का सपना पूरा हुआ था। दुख में कहीं मेरे आंसू ना निकल आए। वैसे अब तुम जा ही रही हो तो Kumkum Bhagya को मेरी तरफ से गुड बाय कह देना। Scooby Dooby Doo doo Scrappy Doo Rai Doo.
क्या हुआ? बैठिए बैठिए, पानी लेकर आती। पानी पीजिए, आराम से आराम से। ठीक है,
ये कैसा साथ है,
जाने क्या बात है, ये कैसा साथ है।
लीजिए।
ओ रब्बा की करो ये खामोशियाँ, क्यों है दूरियां,
अब आप ठीक हैं तो मैं चलती हूँ।
सुनो तो क्या मैं रात को तन्नू को बुला सकता हूँ?
ओ तो तुम घर जा रही हो। पता है मैं कितनी खुश हूँ आज? भाई ने मुझे बताया। जब से तुम इस घर में आई हो मैं उस दिन का इंतजार कर रही थी कि कब मैं तुम्हें दर्द में देखूं। एंड लुक एट this, आज वो दिन आ गया। I am so happy to see this day because you know I see you in so much pain. और आज जब तुम्हारा वो marriage hall टूटेगा तब मुझे और खुशी मिलेगी।
तुम्हें यह खुशी इतनी जल्दी नहीं मिलेगी। मैं वो marriage hall टूटते हुए देखने नहीं जा रही, उसे टूटने से बचाने जा रही।
Oh really? तुम्हें सीरियसली ऐसा लगता है? देखो वैसे मैं ये प्रेयर वगैरह तो करती नहीं, लेकिन हाँ आज जरूर प्रे करूंगी कि तुम्हें ना तो कोई साथ खड़ा हुआ मिले और ना ही भगवान तुम्हारा साथ दे। तुम लोगों ने मेरी शादी तुड़वाई थी ना, आज तुम्हारा वो marriage hall टूटेगा और तब तुम्हें समझ में आएगा कि किसी को दुख देना, किसी को तकलीफ देने का दर्द क्या होता है।
आलिया, तुम्हें क्यों लगता है हम तुम्हें दुख या तकलीफ में देखना चाहते हैं? हम में से कोई तुम्हारा बुरा नहीं चाहता, और बुलबुल को भी नहीं पता था कि तुम पूरब से प्यार करती हो जब वो पूरब से मिली थी।
आलिया, मैं जानती हूँ कि जो कुछ भी हुआ वो बहुत गलत हुआ, बहुत बुरा हुआ, लेकिन शायद तुम्हारे लिए अच्छा ही हुआ। एक बार सोच कर देखो, जब पूरब तुमसे प्यार ही नहीं करता, फिर भी उससे शादी करके उसके साथ क्या तुम खुश रह पाती? आलिया, हम एक परिवार के हैं, हमें एक दूसरे का बुरा।
Oh shut up! ना तुम मेरी फैमिली हो और ना ही तुम सब लोग मेरे वेल विशर। तुम लोगों की वजह से मैं रात रात भर रोई हूं और तुम सब, तुम्हारी वो बहन, तुम्हारा वो पूरा परिवार अब रात रात भर रोएगा और तुम सब लोग सड़क पर आ जाओगे, तुम्हारा वो marriage hall टूट जाएगा और तुम लोगों के पास जगह नहीं होगी जाने की। मेरी जिंदगी बर्बाद की ना तुम लोगों ने, मेरी शादी तुड़वाई ना, अब तुम सबका सब कुछ छिन जाएगा। अब तुम लोगों की वो हालत होगी कि तुम सब लोग सड़क पर होगे और उसके बाद तुम्हें समझ में आएगा कि किसी का सब कुछ छीनने के बाद उसको कैसा महसूस होता है, उसको कैसा लगता है। मैं तुम लोगों को इतनी आसानी से नहीं जाने दूंगी।
आलिया काम डाउन।
भाई I am absolutely okay, मुझे बात करने दो, मैं बता रही हूँ तुम्हें।
आलिया तुम गुस्से में हो। आलिया
भाई मैं गुस्से में नहीं हूँ, बल्कि मैं तो बहुत खुश हूँ।
ये चश्मे तुम यहाँ पे खड़े होके इसका गुस्सा क्या बढ़ा रही हो? जाओ यहाँ से।
हाँ हाँ, जाओ जाओ और अपने उस marriage hall को टूटते हुए देखो। जब वहां पर तुम्हारे साथ कोई खड़ा नहीं होगा ना, तब तुम्हें समझ में आएगा कि दर्द कैसा होता है, तकलीफ कैसे होती है। तुम्हारे साथ कोई नहीं होगा बहन जी, you will be all alone, अकेली खड़ी होगी वहां पर। इसलिए जाओ जाओ और जाकर बचा लो अपने उस marriage hall को।
Alia, Alia, Just chill.
You deserve that, I am telling you. I am absolutely fine, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बल्कि मैं तो बहुत खुश हूँ। उसके साथ ऐसा ही होना चाहिए, उसके पूरे परिवार के साथ ऐसा होना चाहिए था। भाई this calls for celebration, हर रात को पार्टी रखते हैं, सबको बुलाते हैं। एंड भाई thank you so much, आपने उसका साथ नहीं दिया, this proves कि आप अब भी मुझे प्यार करते हो भाई। Thank you so much भाई।